हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो न्यू ब्लॉग आ गया है तो न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। और ये मेरा मतलब सेकंड पार्ट है तो फ़र्स्ट पार्ट मैं डाल चुकी हूँ। फ़र्स्ट पार्ट में आ, मतलब क्या था, मैंने अलमीरा वगैरह खाली किया था। तीन चार साल से ये अलमीरा मेरा साफ़ नहीं हुआ था तो इतना भरा हुआ था बहुत ज़्यादा तो उसको खाली करते करते ही बहुत टाइम लग गया। वो पार्ट अलग हो गया, फिर मेरे को सेकंड पार्ट बनाना पड़ा। तो सेकंड पार्ट में मैं जो भी cleaning है अलमीरा की, जो भी धूल मिट्टी वो छुटा रही हूँ, क्योंकि तीन चार साल से हुई नहीं है और ये अलमीरा नीचे भी नहीं जा पा रही क्योंकि इतना भारी है, इसमें डेढ़ दो कुंटल वज़न है तो ये नीचे कैसे जाएगी? और इसका जीना भी है ना हमारे घर का, वो भी छोटा है तो ये जाल है ऊपर, बरंडा उसी में से निकलेगा तो चार छः लोग चाहिए इसको उठाने के लिए। और मैं और हस्बैंड है घर में, सासू माँ है, हम तीन लोग हैं तो हम तीनों पे तो कैसे भी नहीं उठने वाला है, बहुत भारी है। तो यहाँ मैं अब अपने कपड़े सेट करके रखूँगी, बहुत टाइम हो गया, तीन चार साल से मेरे एक बॉक्स है उसमें पड़े रहते हैं कपड़े तो वो साड़ियाँ हैं ना मतलब मैं अपना अच्छे से प्रेस कर करके रख देती हूँ, लेकिन कुछ मतलब नहीं निकलता प्रेस से, क्योंकि ना वो जब बॉक्स में रख देते भर भर के तो सारी साड़ियाँ सिकुड़ जाती हैं। तो मैं सोच रही थी कि अपना अलमीरा साफ़ कर लूँ और फिर जो भी जितना भी मेरा कपड़े लत्ते जो भी सामान है वो इसी अलमीरा में सेट करके रख जाया करूँ। और ये अलमीरा सेकंड फ्लोर पर रखी हुई है तो मैंने फ़र्स्ट पार्ट पे आपको बता चुका है। तो यहाँ पहले मैं इस वाले रूम में रहती थी, इसी वाले रूम में मैं नई आई थी मतलब मतलब दुल्हन बन के जब मैं इसी वाले रूम में आई थी। तो ये रूम जब मुझे बहुत अच्छा लगता था आ, मेरे शादी को आठ नौ साल हो गया तब से ये रूम पुता भी नहीं है और इस वाले रूम में कोई नहीं आता है। इस रूम को स्टोर रूम समझो तो यहाँ देखो मैं सारा जैसे भी मतलब बहुत अच्छे से धूल मिट्टी छुटा रही क्योंकि आ, इसमें ना आ, मतलब बंद रहता है पैक रहता है फिर भी धूल चिपकी हुई थी। तो मैंने गीला कपड़ा लिया और अपना डाला निरमा पाउडर और फिर मैं गीले कपड़े से साफ़ करने लगी। तो और आप लोगों को एक बात बता दूँ इसमें ना बहुत भयंकर जंग लग रही थी नीचे वाला जब मैंने साफ़ किया था ना नीचे वाला जो बॉक्स है ना वो उसमें जंग लग रही थी। पता नहीं क्यों लग रही कैसे लग रही इसमें तो कुछ गीला रखा ही नहीं है। फिर जंग अब पता नहीं कैसे सही होगा उसका पेंट सब थोड़ा छूट गया है कलर निकल गया है तो वो कैसे सही होगा आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ अगर आपके पास कोई उपाय है तो। तो मेरा ये वाला बॉक्स हुआ साफ अब सेकंड बॉक्स की बारी है।
और मेरा टीवी का जो स्टैंड है एलईडी का, वो नहीं मिल रहा है। पता नहीं, मैं सोच रही थी कि इसी में रखा है, लेकिन इसमें नहीं है। और मैं यहाँ चली गई थी ट्राईपोड सेट करने। ट्राईपोड सेट करने में बड़ा आ, मतलब प्रॉब्लम होता है, क्योंकि एक घंटे का ब्लॉग दो घंटे लग जाता है, क्योंकि हमें हम लोगों को ट्राईपोड इधर उधर कभी कहीं सेट करना पड़ता है, बार बार दिख रहा है या नहीं। अकेले ब्लॉग शूट करने में यही रहता है। और हाथ से ब्लॉग शूट करो तो बड़ा आसान रहता है, और ट्राईपोड लेके करो तो बहुत प्रॉब्लम आता है, मतलब दिक्कत आती है, क्योंकि समझ में नहीं आता है ना, अकेले टाइम वेस्ट इसी में हो जाता है आधा। तो यहाँ मेरा ये cleaning हुआ, और ये देखो आप लोग को दिख रहा है नीचे वाले बॉक्स में, नीचे वाला जो साफ़ किया उसमें जंग लग रहा है, तो इसके ऊपर बहुत सारा डस्ट चिपका हुआ था, वो तो आराम से छूट ही जाएगा, मैंने छुटा ही दिया था। और ये मतलब जो रहता है ये लगाने वाले गेट, उन पर भी चिपका हुआ था, उनके लॉकर थे ना, उनमें भी घुल गया था। और फ्रेंड आप लोग मेंबरशिप में जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग मेंबरशिप में में जुड़ जाइएगा। मैं अलग-अलग तरीके की वीडियो अपलोड करूँगी। और आप लोग बोलते हैं कि मेंबरशिप में डेली वीडियो अपलोड करो, तो मैं डेली तो अपलोड नहीं कर पाऊँगी, मतलब हर आठ दिन में वीडियो अपलोड करूँगी। तो आपकी इच्छा हो तो आप मेंबरशिप में जुड़ जाइएगा, वरना मत जुड़िए, आपकी इच्छा है वो।
तो यहाँ अंदर की होगी cleaning, अब कर लेते ऊपर की। तो ऊपर भी देखो कितना डस्ट छाया हुआ है। तो देखो मैं जैसे गीला कपड़ा घुमाती जा रही हूँ उतना ही साफ़ होता जा रहा है देखो। और बहुत ही मतलब गंदा हो जाता है ना, आप लोग जानते हो। खिड़की भी इसमें है, मतलब खिड़की तो है, उसमें कोई कांच वगैरह यही वगैरह की खिड़की नहीं लगी, बस वैसे ही खाली खिड़की लगी खुली हुई। तो उसमें से जितना भी धूल आता है ऊपर से बाहर से पूरा इनसे ही चिपक जाता है। पिछली साल तो मैंने ये रूम रगड़ रगड़ के धोया था, पिछली साल नहीं सॉरी दिवाली पे, और दिवाली पे रगड़ रगड़ के धोया था। अलमारियों में इतनी सारी धूप, बहुत ज़्यादा इतनी धूल हो गई थी, तो मैंने साफ़ किया था, बहुत टाइम लग गया था उसमें, दो चार घंटे लग गए थे एक ही रूम में। तो ये हमारी सीढ़ी रखी हुई है और मैं चारों तरफ से मतलब इसको साफ़ कर दूँगी। तीन तरफ से कर दिया था, तीनों पर तरफ से, पीछे टाइप से रह गया था क्योंकि मैं इतना भारी गोदरेज था उसको खिसका नहीं पा रही थी, तो मैंने तीनों तरफ से कर दिया था। पीछे टाइप बचा था पीछे तरफ, तो मैंने मतलब झाड़ू से बाद में जाला जो लगा था वो साफ़ कर दिया था और खिसका लेती। हस्बैंड भी थे नहीं, हस्बैंड भी अपना काम करने लगे थे और हस्बैंड भी दो चार दिन से अपने काम पे नहीं जा रहे, बड़ा गुस्सा आ रहा है, घर पे बैठे हुए हैं। तो यहाँ मेरा अलमीरा हुआ साफ़। अब मैं आप लोगों को सामान दिखा दूँ, ये मेरा सामान है और इतना कबाड़ा निकला है। चूड़ी वाले बॉक्स हैं, कुछ खाली बॉक्स है, तो इनको मैं सेट करूँगी धो पोंछ के। तो अभी मुझे इसके बाद करना है अपना फ़ैन clean. तो यहाँ देखिएगा अब मेरा अलमीरा हो गया साफ़। तो आप लोगों को मैं अपना अलमीरा खोल के बता देती हूँ, आप लोग मुझे बताना कमेंट करके कि, कि मेरा अलमीरा कैसा है, आप लोगों को लगा।
देखो मेरी अलमीरा की फाइनली सफ़ाई हो गई है तो मेरी अलमीरा कैसी लग रही है आप लोग बताना, मेरे अलमीरा का डिज़ाइन कैसा है। तो मुझे तो अपनी अलमीरा के लॉक बहुत अच्छे लगते, बहुत अंदर है, अब कैसे बताऊँ, बताना तो नहीं चाहिए। तो यहाँ ऊपर वाले रूम में रखी है, कोई काम की नहीं, और ये सींदरी रखी हुई है तो मैं उठा के ले जाऊँगी उसको नीचे। ये मेरा ट्राईफोड रखा हुआ, ट्राईफोड भी इतना गंदा हो गया है तो मैं इसको भी साफ़ करूँगी अभी। और ये टूट गया था तो बड़ा जुगाड़ कर लिया है, बड़ी मेहनत से जुगाड़ देखा मैंने यूट्यूब पर, जब इसको सही कर पाया तो इसमें देखो कितनी गंदगी हो गई। जब से ये आया मैंने साफ़ ही नहीं किया, तो साफ़ कर लेती हूँ। तो अब देखिए यहाँ के मुझे जाले वगैरह छुटाने हैं, तो मैंने अलमीरा की क्लीनिंग की अभी, तो उसके बाद सोचा नहाने जब जाऊँ थोड़े जाले आले छुटा देती हूँ। और जो झाड़ू लेकर आई हूँ, बाँध लिया था मैंने नीचे, सुबह जाले छुटाए थे। देखिएगा आज भी अच्छी धूप है और मेरे कपड़े वपड़े डले हुए हैं सब कुछ। तो अब चलती हूँ अपना cleaning करने। दोस्तों मेरी हुई गोदरेज clean और इसके बाद मैं करने जा रही हूँ मतलब इसी के यहाँ की cleaning, जो जाला वगैरह वो छुटाने हैं। तो आप लोग देख सकते हो ये सामान रखा है, तो ये सामान मैं सेट करके रखूँगी नहाने के बाद। तो अभी नहाई नहीं हूँ ना, तो नहाने के बाद तो मेरा गोदरेज फाइनली साफ़ सफाई हो गया है, बस सुकून मिल गया। मतलब गोदरेज तो साफ़ हुई और सामान है, नहीं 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 अभी सुकून नहीं मिला, ये सामान लग जाएगा जब सुकून मिलेगा। तो यहाँ का मतलब ये पोर्शन है, ये पूरे का जाला वगैरह सब कुछ छुटाना है। तो मम्मी अभी गेहूँ छान रही है, तो मैं आप लोगों को कैमरा बैक करके दिखाती हूँ।